आज मैं आपको लोगों के लिए लेके आई हूँ अरबी के पत्तों की एकदम नई और यूनिक रेसिपी, जिसको खाने के बाद आप नॉनवेज खाना बिल्कुल भूल ही जाएंगे। आप देख सकते हैं इसके जो पीसेस है बिल्कुल मछली के पीसेस की तरह ही है और इसका स्वाद जो है बिल्कुल मछली की ही तरह होता है। तो दिखने में ये जितना लाजवाब दिख रहा है, खाने में उतना ही स्वादिष्ट होता है। देख के आ गया ना आपके भी मुंह में पानी। तो मैं अंकिता आपका अपने YouTube channel ZAYKA with ankita में स्वागत करती हूँ। तो चलिए आज हम बनाते हैं अरबी के पत्तों की एकदम नई और स्वादिष्ट रेसिपी। यहाँ पे मैंने 250 ग्राम उड़द की दाल ली है। ये धुली हुई उड़द की दाल है, छिलके वाली भी आती है जिसमें ब्लैक कलर का छिलका होता है, आप उससे भी ये रेसिपी बना सकते हैं। इसे मैंने धो करके अच्छे से रात भर के लिए सोख करके रख दिया था। रात भर सोख करने से ये अच्छे से फूल जाता है। आप देखिए ये बहुत अच्छे से फूल चुका है। मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ, ये बहुत आसानी से टूट भी रहा है। बस हमें इतना ही इसे भिगाना है। आप इसे 4 घंटे के लिए भी सोख करके रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे अरबी के पत्ते लिए हैं। अब हम इसे डंठल से अलग कर लेंगे और इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अरबी के जो पत्ते होते हैं उसके डंठल की भी सब्ज़ी काफ़ी टेस्टी बनती है। मैं आज आपको पत्ते की रेसिपी बता रही हूँ, कभी और मैं आपको इसके डंठल की रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। यहाँ पे मैंने सभी पत्तों को अच्छे से धो लिया है। अब हम इसे कट करेंगे। अच्छे से हमें इसे बारीक बारीक कट करना है। इसी तरह से आप भी सभी पत्तों को फोल्ड कर लें और उसके बाद इसे बारीक बारीक चॉप कर लें। बहुत आसानी से ये चॉप हो जाते हैं। अगर आपके हाथ में किसी तरह से खुजली होती है तो आप अपने हाथ में तेल भी लगा सकते हैं। जैसे ही हमने इसे कट कर लिया, अब हम इसे एक बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसके बाद हम एक बार और इसे अच्छे से पानी से धो लेंगे। 2 बार हम इसे अच्छे से पानी से धो लेंगे। इसके बाद हमने जो उड़द की दाल ली है उसे अब हम अच्छे से पीस लेंगे। उड़द की दाल को पीसते समय हमें बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करना है। वो अच्छे से फूल चुकी है तो वो आसानी से पिस के रेडी हो जाएगी। ये देखिए ये कितना ज़्यादा टाइट है। अब हम इसमें अपने जो अरबी के पत्ते हैं उसे अब हम उड़द के दाल में अच्छे से मिक्स करेंगे। पानी को हम पहले पत्ती से अच्छे से निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसे उड़द की जो दाल का पेस्ट बनाया है उसमें ऐड करेंगे। उसके साथ ही साथ हम एक बर्तन लेंगे, उसमें हम एक गिलास पानी डाल के अच्छे से उबालने के लिए रख देंगे। आज हम जो arbi ke patte ki recipe बना रहे हैं उसे हम भाप में पकाएंगे। इसके लिए हम सबसे पहले पानी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब तक हमारा पानी गर्म होगा तब तक हमारे जो अरबी के पत्ते हैं उसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार। उसके साथ ही यहाँ पे मैंने थोड़ा सा लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। आप चाहें तो इसमें और भी मसाले ऐड कर सकते हैं, लेकिन अब मैं यहाँ पे और कुछ भी ऐड नहीं करूँगी। नमक और मिर्ची जो डाले हैं उसके साथ हम arbi ke patte और उड़द की दाल है उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बहुत ही ज़्यादा आसानी से मिक्स होते हैं, किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अच्छे से इसे मिक्स करके ले लिया है। अगर आप इसमें पानी डाल देंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा लिक्विड हो जाएगा और हम जो बाइंडिंग बनाएंगे वो बिल्कुल भी नहीं बन पाएगी। इसलिए आप उड़द की दाल को पीसते समय बिल्कुल भी पानी का यूज़ मत करिए। यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम यहाँ पे एक स्ट्रेनर लेंगे, उसमें अब हम एक सूती का कपड़ा रख देंगे, जिससे हम जब भाप देंगे तो बिल्कुल भी बर्तन में चिपकेगा नहीं। अब हमने जो उड़द की दाल और अरबी के पत्तों का पेस्ट बना करके रेडी किया है, अब हम रोल बना करके रेडी करेंगे। उसके लिए सबसे पहले हाथ में अच्छे से हम पानी लगा लेंगे, जिससे ये बिल्कुल भी हाथ में चिपकेगा नहीं, बहुत अच्छे से रोल हो जाएगा। इस तरह से हमने दोनों हाथों में पानी लगा लिए हैं। अब हम थोड़ा सा पेस्ट हाथ में लेंगे और इसे अच्छे से एक शेप देने की कोशिश करेंगे। आप इसे गोल या फिर स्क्वायर शेप में भी एडजस्ट कर सकते हैं। दोनों तरफ से इसको अच्छे से हम दबाते जाएंगे, जिससे ये अच्छे से बाइंड हो जाएगा और एक शेप ले लेगा। बिल्कुल इसी तरह से हमें सभी जो भी हम पेस्ट है उसके इसी तरह से रोल बना करके रेडी करना है। बहुत आसानी से बन जाता है, बस आपको हाथ में थोड़ा सा पानी लगा लेना है, जिससे ये बिल्कुल भी आपके हाथ में नहीं चिपकेगा। और हम डायरेक्ट जो स्ट्रेनर में कपड़ा लगा करके रखे हैं उसके ऊपर रख देंगे। मेरे स्ट्रेनर में एक बार में सिर्फ दो ही रोल आ सकते हैं, इसलिए मैंने यहाँ पे दो रोल को बना करके इसमें रख दिया है। बहुत आसानी से बन गए हैं। आप भी एक बार में जितने आपके रोल आ सके उतने ही रखिएगा, नहीं तो ये एक दूसरे में आपस में चिपक जाएंगे। इस तरह से मैंने दोनों रोल बना लिए हैं और साथ ही साथ हमारा जो पानी है वो भी अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हमने जो स्ट्रेनर में कपड़ा लगा करके रोल रखे थे उसको हम सावधानी के साथ हम जो गंज है उसके ऊपर फिट कर देंगे, जिससे ये बहुत अच्छे से स्टीम हो जाएगा। स्टीम बने रहने के लिए यहाँ पे मैंने ढक्कन लगा दिया है। अब ये अच्छे से 10 मिनट कुक कर लेंगे। इसके साथ ही हमने ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ पे दो प्याज को रफली कट कर लिया है। उसके साथ सात से आठ लहसुन की कलियाँ ली हैं, दोनों को हम अच्छे से पीस लेंगे। इसके साथ ही मैंने यहाँ पे थोड़े से मीठे नीम के पत्ते लिए हैं, एक छोटा चम्मच जीरा, एक छोटा चम्मच सरसों, एक छोटा चम्मच मेथी के दाने। उसके साथ ही यहाँ पे मैंने दो हरी मिर्चें ली है जिसे कट कर लिया है। यहाँ पे जो प्याज और लहसुन का पेस्ट बनाया कर रेडी किया था उसके साथ ही मैंने यहाँ पे तीन टमाटर लिए हैं जिसे मैंने मिक्सी में चला लिया है। यहाँ पे मैंने एक कप दही ली है जिसे अच्छे से फेंट करके ले लिया है। इसके साथ ही पड़ने वाले कुछ मसाले हैं जिसमें दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच हल्दी है। आप मिर्ची अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। हमारा जो arbi ke patte के रोल है वो बन करके रेडी हो चुके होंगे। चलिए चेक कर लेते हैं। ढक्कन हटा लेंगे।
हमने जो रोल बनाया था वो अच्छे से कुक हुआ है कि नहीं, इसके लिए हम एक नाइफ़ लेंगे, उससे हम इसे कट करके देखेंगे। देखिए बिल्कुल भी नहीं चिपक रहा है, मतलब हमारे जो रोल है वो बहुत अच्छे से कुक हो चुके हैं। अब हम इसे बाहर निकाल लेंगे। ये बहुत ही आसानी से हम निकल जाएगा क्योंकि हमने इसे कपड़े में बनाया है। तो ये देखिए इसको हम इसमें पलट देंगे और हल्के हाथों से कपड़े को हम इसे खींच लेंगे। इसी तरह से हम सारे रोल बना करके रेडी कर लेंगे। मैंने जितना arbi ke patte और उड़द दाल का मिक्स बनाया था उसे चार रोल बन करके तैयार हो चुके हैं। दस मिनट के लिए मैंने इसे ठंडा कर लिया है। अब हम इसे कट करेंगे। आप अपने अकॉर्डिंग इसका साइज़ को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। रोल को कट करने के लिए एकदम धार वाले चाकू की ज़रूरत होगी, नहीं तो ये बीच से टूट जाएंगे। ये देखिए बहुत अच्छे से पीस बन करके रेडी हो गए हैं। आप इसे डीप फ्राई करके ऐसे टमाटर सॉस के साथ एंजॉय कर सकते हैं। आज हम इसकी सब्ज़ी बना रहे हैं, तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक पैन गरम कर लिया है। अब हम इसमें दो बड़े चम्मच तेल ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने रिफाइंड ऑयल यूज़ किया है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हमने जो पीसेस कट करके रखे थे वो एक एक करके इसमें डालेंगे। जितना ज़्यादा अच्छे से आपके रोल स्टीम हो रहेंगे आपका बिल्कुल भी ये कटेगा नहीं और फ्राई करते समय ये फूटेगा भी नहीं। एक बार में आपके जितने रोल आ जाएंगे उतना ही हमें इसमें ऐड करना है। आप देखिए पीसेस जो हैं वो बिल्कुल मछली के जो पीसेस हैं उसी की तरह लग रहे हैं। हमें इसे दोनों तरफ से अलट पलट करके गोल्डन ब्राउन होते तक के लिए अच्छे से कुक कर लेना है। दो से तीन मिनट हो चुके हैं, तो चलिए अब हम इसे पलट लेते हैं। आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा कलर आया है। इसी तरह से हम दोनों तरफ से अलट पलट करते हुए इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होते तक कुक कर लेंगे। यहाँ पे सभी गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं, तो चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब हम बचे हुए तेल में अपनी ग्रेवी तैयार करेंगे। यहाँ पे मुझे तेल थोड़ा ज़्यादा लग रहा है तो मैं आधा तेल निकाल दूँगी। तेल हमारा अच्छे से गर्म है तो अब हम इसमें तड़का लगाएंगे। उसके लिए यहाँ पे मैंने मीठे नीम के पत्ते, जीरा और सरसों जो एक एक चम्मच लिया है उसे ऐड कर देंगे। उसके साथ ही यहाँ पे मेथी के दाने डाल देंगे। जैसे ही एक मिनट में जैसे चटकने की आवाज़ आती है वैसे ही हम इसमें करी पत्ते और मिर्ची ऐड कर देंगे। दो मिनट के बाद हमने जो प्याज का और लहसुन का पेस्ट बनाया था वो भी ऐड कर देंगे। अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे और जैसे ही प्याज का कलर चेंज होता है तब तक हम इसे अच्छे से कुक कर लेंगे। इस तरह से ग्रेवी बनाने से इस रेसिपी का जो टेस्ट है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगती है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको अच्छी अच्छी रेसिपी देखने को मिलेगी। हमारा प्याज बहुत अच्छे से कुक हो चुका है तो अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले में दो छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच मैंने यहाँ पे हल्दी पाउडर लिया है। सभी को अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
थोड़ा सा पानी डालेंगे जिससे हमारा मसाला जलेगा नहीं और बहुत अच्छे से भुन करके रेडी होगा। हमारा जो मसाला है वो बहुत अच्छे से भुन चुका है तो अब हम इसमें टमाटर ऐड करेंगे। यहाँ पे मैंने तीन टमाटर का प्यूरी ऐड किया है, आप इसमें टमाटर कट करके भी डाल सकते हैं। टमाटर डालते साथ ही हम इसमें नमक डाल देंगे जिससे हमारा जो ग्रेवी है बहुत जल्दी कुक हो जाएगा। पाँच मिनट हम इसे अच्छे से कुक कर लेंगे। जैसे ही हमारा जो मसाला है टमाटर के साथ भुन जाएगा और अपना कढ़ाई जो है वो छोड़ने लगेगा, वैसे हम इसमें दही ऐड करेंगे। आप देख सकते हैं हमारा मसाला काफ़ी अच्छे से कुक हो चुका है। तो अब यहाँ पे दही ऐड किए हैं। यहाँ पे मैंने एक कप दही को अच्छे से फेंट लिया था, उसके साथ ही मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया था। अब हम मसालों के साथ दही को अच्छे से कुक करेंगे। दही डालते समय हमको जो फ्लेम है वो एकदम लो कर देनी है, नहीं तो हमारे जो दही है वो फट जाएगा। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे हाई फ्लेम में दो से तीन मिनट अच्छे से कुक कर लेंगे। ये देखिए, जैसे ही मैंने इसे हाई फ्लेम किया, इसका जो कलर है वो काफ़ी चेंज हो चुका है। अभी ये इतना डिलीशियस दिख रहा है तो सोचिए खाने में कितना ही ज़्यादा यमी होगा। हाँ, थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस है, बट इसका टेस्ट जो है बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। हमने जो रोल बनाया था आप उसे एयर टाइट कंटेनर में रख के एक हफ्ते के लिए स्टोर भी कर सकते हैं फ्रिज में। के बाद आपको जब भी बनाना हो तो आप उसे बना सकते हैं। ये देखिए हमारी जो ग्रेवी है वो काफ़ी हद तक पक चुकी है। पाँच मिनट हम इसे और अच्छे से कुक करेंगे। जैसे ही ये पूरा तेल छोड़ने लगेगा वैसे हमारी जो ग्रेवी है वो पक करके रेडी हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो ग्रेवी है वो बहुत अच्छे से पक चुकी है। अब मैंने जिस बर्तन में दही फेंटा था उसी बर्तन में एक कप पानी ऐड किया है। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग पानी को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक कप पानी मैंने यहाँ पे ऐड किया है। अच्छे से हम इसे मिक्स कर लेंगे। इस टाइम आप देख सकते हैं अगर आपका नमक कम लगता है तो आप इसमें नमक भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से हम इसे उबाल लेंगे। अभी आप देख सकते हैं कि हमारी जो ग्रेवी है वो थोड़ी पतली है। थोड़ी देर में ही ये बहुत ज़्यादा थिक हो जाएगी। अगर आपको पतली ग्रेवी वाली सब्ज़ी चाहिए तो आप इसमें ज़्यादा पानी भी ऐड कर सकते हैं। हमारी जो ग्रेवी है उसमें उबाल आना शुरू हो चुका है। अब हम इसमें एक छोटा चम्मच गरम मसाला ऐड करेंगे। उसके साथ ही यहाँ पे मैं टेस्ट के लिए धनिया के पत्ते डालूँगी। अगर धनिया के पत्ते आपको पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अच्छे से हम इसे मिला लेंगे। आप देखिए बहुत अच्छे से इसमें उबाल आ चुका है। हमारी जो ग्रेवी है अभी भी आप देख सकते हैं काफ़ी थिक हो चुकी है। जैसे ही हम इसमें अपने जो पीसेस कट करके रखे थे जिनको हमने फ्राई किया है वो ऐड करेंगे। उसके बाद आप देखिएगा कि 10 मिनट के अंदर आपकी जो ग्रेवी है वो बहुत ज़्यादा थिक हो चुकी होगी। अच्छे से हम एक बार उबाल लेंगे, हमें इसे ज़्यादा नहीं उबालना है, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा टूटने लगेंगे। एक बार हम इसे अच्छे से उबाल लेंगे। बहुत अच्छे से आप देख सकते हैं उबाल आ चुका है। बस अब हम दो मिनट के बाद हम गैस को ऑफ़ कर देंगे।
दो से तीन मिनट हाई फ्लेम में उबालने के बाद मैंने यहाँ फ्लेम को एकदम लो कर दिया है और आप देख सकते हैं कि ग्रेवी कितनी थिक हो चुकी है। उसके साथ जो हमारे पीस हैं वो काफ़ी अच्छे से ग्रेवी को एब्जॉर्ब कर चुके हैं। दस मिनट के लिए हम इसे ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। दस मिनट के बाद आप देख सकते हैं ये हमारी जो सब्ज़ी है बन करके रेडी हो चुकी है और देखिए बिल्कुल थिक हो चुकी है इसकी ग्रेवी और इसको जो पीसेस है वो बिल्कुल मछली के पीसेस की तरह है। ये दिख रहा है ना एकदम डिलीशियस, आ गया ना आपके भी मुंह में पानी। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में बना करके एंजॉय करें। रेसिपी अच्छी लगती है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो चलिए अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। गर्मा गर्म हमारे arbi ke patte ki sabji खाने के लिए पूरी तरह से रेडी है। आप इसे चावल के साथ, रोटी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। बारिश के मौसम में ये सब्ज़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप भी इस रेसिपी को अपने घर में बना करके एंजॉय करिएगा। ऊपर से मैंने यहाँ पे थोड़े से धनिया पत्ती के साथ इसे गार्निशिंग किए हैं। इसी तरह की रेसिपी देखने के लिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। जल्दी मिलते हैं हम अपने एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Bye bye, take care.